ये दिल के स्वास्त को बहतर बनाता है, दीने डैमेज को कम करता है, बढ़ती उम्र के नुकसान और कैंसर से सुरक्षा देता है, इम्मुनिटी बढ़ाता है, लिवर को डैमेज होने से बचाता है, ब्लड शुगर को मेंटेन रखता है, पेट के स्वास्त को बैतर रखता है ये जुवास्त्रियों के लिए बहुत अच्छा है और उनकी ओविलेशन प्रक्रिया को ज्यादा स्वस्त रखता है ये रहा मेरा नाश्ता ये एक योगी का नाश्ता है इसे तैयार करना बड़ा असान है, बिना गैस जलाए आपका नाश्ता तैयार हो जाएगा हल्दी को छोड़ कर, हल्दी का घोल बनाने के लिए आपको पानी गर्म करना पड़ेगा बाकी सब कुछ भी जलाए बिना, पूर्जा का पूरा सद उपयोग और पोल्यूशन फ्री मेरी मोटर साइकल की तरह, क्योंकि मैं उसे बहुत ही कम कारबन जला कर चलाता हूँ आपके पेट के साथ भी यही बात है, क्योंकि आपके टैंक में जो जाएगा, वो तय करेगा कि आप कैसे काम करेंगे तो इन चेरी टमाटरों के साथ शरुवात करते हैं, यह छोटे-छोटे जैविक रूप से उगाए गए टमाटर, जो हमें आके मेनोनाइट खेतों से मिलते हैं, यह बहतरीन लोग है, जो हर चीज बड़े ही प्राक्रितिक रूप से उगा रहे हैं चेरी टमाटर बहुत फाइदमन्ध है, फ्री रेडिकल से लड़ने के लिए, जो बीमारी पैदा करते हैं, और यह यह अल्ट्रा वाइलट केड़नों से स्किन को होने वाले नुकसान से भी बचाते हैं मेरी तवचा नहीं, पर वो लोग जिनके स्किन में पर्याप्त पिग्मेंटेशन नहीं है, यह उनके लिए एक बड़ा अंतर लाएंगे और साथ ही यह दिल के स्वास्त को भी बहतर बनाते हैं चरी टमाटर में कैल्शियम, मैगनीज फॉस्फोरस और पुटेशियम जैसे मिनरल्स भदपूर होते हैं अरुगोला स्ट्राउट्स, जो की माइक्रो ग्रीन है, यानी की बहुत छोटी पत्यां इनमें अंटि आक्सिडेंस और विटामिन जैसे पोशक तत्यों की जबरदस्ट कॉंसेंट्रेटेड मात्रा होती है आम पून विक्सित पत्यों के मुकाबले 40 गुना ज्यादा खीरा, शरीर में पानी की मात्रा बढ़ाता है, यह हमेशा सबसे अच्छा है कि हम पानी खाएं, ऐसा खाना खाकर जिसमें पानी की मात्रा ज्यादा होती है न कि बस पानी पीएं हीरा हड्डियों को मजबूत बनाता है इसमें भरपूर विटामिन के होता है पेट का स्वास्थ अच्छा रखता है खून में शुगर को मेंटेन करता है और निश्चत ही आपके वजन को भी क्योंकि ये बस आपको पोशक पानी से बढ़ता है और इसमें प्रोटीन भी होता है जो कुछ हद तक कैंसर से बचाव कर सकता है ये निश्चत ही दिल के स्वास्थ को बहतर बनाता है पर तब ही जब आपके पास दिल हो अगर आप मेरी तरह हैं जिसने अपना दिल दे रखा है थब पर आप तब भी खीरा खा सकते हैं ये भिगोई हुई मूंक फलियां या ग्राउंड नट्स असल में ये नट्स नहीं हैं ये फलियां हैं इन्हे दक्षन भारत में कडले काये, चेन काये बोलते हैं पर अंग्रेज इन्हे नट्स बोलते थे असल में ये नट्स नहीं हैं, ये फलियां हैं और ये भिगो करके छिले हुए कच्चे बादाम भिगो कर छिले हुए कच्चे अक्रोट इनको रात भर पानी में भिगोया जाता है और फिर छीला जाता है इससे इन में मौजूद पोशक तत्वों के विपरीत तत्व और दूसरे जहरीले पदार्थ निकल जाते हैं क्योंकि वो सब पानी में भुल जाते हैं इन विपरीत तत्वों और जहरीले पदार्थों के बिना इन नट्स और बीजों के पोशक तत्व शरीर द्वारा सोखे जाने के लिए आसानी से उपलब्ध होते हैं पोशक तत्वों और हेल्दी फैट से भरपूर ये दिल की बिमारी का खत्रा कम करते हैं और ब्लड शुगर को मेंटेन रखते हैं ये आपके लिए बहुत अच्छे हैं खास तोर से अगर आप मेरा मतलब है अगर आप इसी पर जाती के हैं तो ये छोटी-छोटी हल्दी और नीम की गोलियां बिल्कुल फ्रेश, एंटी ओक्सिडन्ट और विटामिन बी से भरपूर यहां हल्दी और नीम की गोलियां हैं और हल्दी का काड़ा भी ये आपके सिस्टम में से इन्फलमेट्री मारकर्स को हटाने के लिए बहुत अच्छे हैं मेरा मतलब है ये सूजन कम करते हैं और ये आपकी आंथ को बहुत अच्छे से साफ करते हैं अगर किसी प्रकार का कोई दूसरा जीवन या ऐसी चीजे हैं जिनके आपको जरूरत नहीं हैं और कोई खराब बैक्टीरिया जो वहां हो सकते हैं उनकी सफाई ये आंथ के अच्छे स्वास्थ के लिए बहुत लाबदायक है आज आप जानते हैं कि मेडिकल साइंस इस पर फिर से लौट करा रहा है कि आपके पेट का एक दमाग होता है कि आपकी बुद्धी का एक महतुपून हिस्सा आपके पेट में काम करता है होना भी चाहिए क्यो आइरन, कॉपर, जिंक, विटमिन B, फोलियेट और विटमिन E का एक बहुत अच्छा स्रोथ वैसे मैं चीजों को इस तरह नहीं देखता पर काले तिल सारी जिंदगी मेरे साथ ही रहे हैं खासकर जब मैं ट्रेकिंग पर जाता था जब मैं अखेले ट्रेक करता था तो भु आतर बनाते हैं और दक्षन भारत की परंपरा का एक हिस्सा है कि सर्दियों में जब दक्षन भारत में ठंडी और गर्मी एक साथ होती है तो तवचा चटकने लगती है तब हम काले तिल का सेवन करते हैं खास तोर से करनाटक में ये एक पूरी की पूरी परंपरा है कि हर को ये एक दूसरे के परिवार के साथ तिल शेयर करते हैं इसे बढ़ावा देने के लिए ताकि आपकी त्वचा का स्वास्थ बहुत अच्छा बना रहे अंदर और बाहर दोनों तेल आइरन का भी बहुत अच्छा स्रोथ है आप मेंसे जिनको आइरन की कमी है खास दौर से महिला हैं उनके लिए तिल खाना बहुत ही अच्छा होगा ये योवा महिलाओं के लिए भी अच्छा है उनकी ओविलेशन प्रक्रिया को स्वस्थ रखने के लिए ब्लूबेरी या नार इन में से कोई एक निर्वर करता है कि आप कहां पर है ये सबसे ज्यादा एंटी ओक्सिडन वाले विकल्पों में से एक हैं जो आप ग्रहंड कर सकते हैं डीने डैमेज को कम करता है उम्र बढ़ने से होने वाले नुकसान और कैंसर से भी सुरक्षित रखता है भारत में इतने सारे बेरीज हैं खेले रंग वाले खास तोर से दक्षन और पश्चिमी भारत में आपको बहुत से बेरीज मिलेंगे जिन में इनके जैसे ही गुण होते हैं अंकुरित फेन्यूग्रीक या मेती जैसा कि इसे कहा जाता है ये बीज बेहतरीन खून साफ करने वाले हैं प्रोटीन, विटामिन्स और मिनरल्स के अच्छे स्रोथ है ये स्तनपान कराने वाली माओं के लिए बहुत फायदेमंद है बाल और नाकुन बढ़ाने में सहायक हैं ब्लड ट्रेशर कम करते हैं खून में शुगर के स्तर को नीचलाते हैं सूजन कम करते हैं ये अंकुरित मेथी, ये अंकुरित मूं के साथ ये दिमागी स्वास्त के लिए बहुत अच्छे हैं जिनकी उम्र पचास से ज्यादा है उन्हें ये हर रोज जरूर लेना चाहिए नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा धिरे धिरे आप इसे खो देंगे ये रहे कुछ ओलिव्स, ओलिव्स का अचाहर ये एक यहां हमारे आसपास कुछ लेबनन के कई लोग हैं तो ये लेबनन का फसाने वाला जाल है वो मुझे लेबनन वाला बनाने की कुशिश कर रहे हैं पर यहां मेरे पास कच्छे आम का अचाहर भी है भारती बने रहने के लिए दोनों ही एंटी आक्सिडेंट से भरपूर है और इनमें कई तरह के गुण होते हैं दोनों ही दिल के स्वास्त के लिए बहुत अच्छे हैं कच्चे आम और दिल का स्वास्त आपस में बहुत जुड़े हुए हैं और जैसा कि हर कोई कम से कम दक्षन भारत में तो यह जानता होगा, शाइद पूरे भारत में, कि गाव में जब एक युवा स्त्री कच्चा आम खाती है, क्योंकि उसे वो खाने की बहुत इच्छा हो रही है, तो तुरंथर कोई जान जाता है कि वो प्रेग्नेंट है, जब एक स्त्री गर्भ धारन करती है, तो इसे खाने की प्राकृतिक इच्छा होती है, क्योंकि ये कैल्शियम और विटमिन सी से इतना भरपूर है कि शरीर ऐसी चीज़ों को खाने की एक लालसा पैदा करता है, तो कच्चा आम जाहिरे की सीजनल होता है, पर इसके जबरदस्त फाइदे हैं, और ये ये भी पक्का करता है कि मैं चाहिए जहां ट्रैवल करूँ, कच्चे आम का अचार, खासकर इसी सीजन का फ्रेश अचार, मुझे ये देखकर बहुत अच्छा लगा कि अटलांटा में बहुत सारे लोग, भारती मूल के नहीं, लोग कहते हैं, सद्गुरू मैंने अपने घर में आम का पेड़ लगा रखा है, और वो मुझे कच्चे आम लाकर देते हैं, और ये आम के अचार इसका ख्याल रखते हैं कि मुझे कभी घर की याद ना है, और ये एक नेटिव अमेरिकी प्रोड़क्ट है, ये नकोटा जन जाती से है, मुझे अच्छे से याद नहीं कि नकोटा है कि डकोटा या लकोटा पर इन में से कोई एक है, जब मैंने नेटिव अमेरिकी राज्यों की सहर की थी, तो मैंने ये लिया था, और अब भी मेरे पास है, ये फूल मेरे आसपास के लोगों के प्रेम के भी वेक्ती है, तो कैसे रखते हैं, अगर हम मजबूती से जीना और विक्सित होना चाहते हैं, तो हमारे टैंक में क्या जाता है, ये बहुत महत्वपूर्ण है, किसी को बताना मत कि मैं अपनी मोटरसाइकल में रेसिंग फ्यूल डालता हूँ और अपने अंदर भी,